Hey everyone, welcome back to our YouTube channel study 4 U. Yes friends, आज का टॉपिक है हमारा RTE Act 2009, मतलब कि Right To Education Act 2009 के बारे में आज हम जानेंगे। हम इसे हिंदी में बोल सकते हैं शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जो भी पढ़ने वाले हैं कुछ ही मिनटों में हम इस टॉपिक को ख़त्म करेंगे। आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो से बाहर कोई भी पॉइंट नहीं आने वाला है। मतलब कि एक ही वीडियो में आपका सारा काम तमाम। आरटीई से रिलेटेड जितनी भी जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारे के सारे आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। इससे बाहर आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल ये मैं आपको श्योरिटी के साथ कह सकती हूँ कि यदि आप कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, टीचिंग से रिलेटेड या नॉन टीचिंग से रिलेटेड, उन सभी में आरटीई से जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में एक एक पॉइंट करके पढ़ेंगे। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जानेंगे क्योंकि हमें मेन चीज़ पढ़ना है, हमारा मेन पर्पस है एग्ज़ाम को क्रैक करना, इसीलिए हम सिर्फ एग्ज़ाम पर्पस के लिए ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स को जानेंगे। ओके, तो जानते हैं आरटीई 2009 शिक्षा के अधिकार अधिनियम, इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है आपको, इस चीज़ की मेरी तरफ से गारंटी है। दोस्तों, मुझे पता है आपने आरटीई तो सुना ज़रूर होगा, बिल्कुल इससे पहले पढ़ा भी होगा, लेकिन आप श्योर नहीं होंगे, मतलब आपको पूरा पूरा जानकारी नहीं होगी, फिर भी कहीं ना कहीं आप फंस रहे होंगे, कोई ना कोई डाउट पड़ा ही होगा। तो आज हम इस वीडियो में आपके सारे डाउट को क्लियर करेंगे। आइए जानते हैं, और साथ ही हम वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि एंड में मैंने इसमें टेबल का यूज़ किया है, आपको टेबल के थ्रू पढ़ाने की, समझाने की कोशिश की है ताकि आपको ईजीएस्ट तरीके से RTE Act 2009 से जो भी डाउट है, मेन चीज़ कि एज का कई बार, सॉरी एज कई बार आपको डाउट हो जाता है ना, कितने घंटे, कितने आवर्स, कितने दिन, या फिर कितने बच्चों में कितने टीचर, तो वो सारी चीज़ें हमने एक टेबल के थ्रू फॉर्म किया है। तो आप इसी, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। आइए शुरू करते हैं RTE Act 2009 शिक्षा के अधिकार अधिनियम। तो जानते हैं आरटीई का अर्थ। आरटीई का अर्थ यानी कि Right To Education, जिसे हिंदी में हम कह सकते हैं शिक्षा का अधिकार अधिनियम।
गाइस, मैं आपको बता दूं कि किसी भी राष्ट्र की उन्नति में शिक्षा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। बिल्कुल आप जानते हैं कि किसी भी देश का अगर डेवलपमेंट करना है, उस देश को आगे बढ़ाना है, उसकी उन्नति करनी है, तो उस देश के हर एक व्यक्ति का शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो भारत सरकार भी अलग-अलग समय पर ऐसी नीतियाँ लाती रही जिससे शिक्षा को बढ़ावा मिले। RTE Act यानी कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम इसी दिशा में एक बड़ा कदम था। कौन सी दिशा में? देश की उन्नति करवाने में। ठीक है, देश की उन्नति कैसे की जाएगी? जब वहाँ के लोग एजुकेटेड होंगे, लिटरेट होंगे। ओके, इस अधिनियम का मुख्य उद्देश्य था, जो RTE Act 2009 है, इसका मुख्य उद्देश्य था कि कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित ना रह जाए। आखिर पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, राइट? शिक्षा का अधिकार अधिनियम वर्ष 2009 में बनाया गया, जिसे अप्रैल 2010 से संपूर्ण भारत में लागू कर दिया गया था। इस अधिनियम के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष की आयु, बिल्कुल क्या सुना आपने, 6 से 14 वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाएगी। ये इस अधिनियम का एक जड़ है। क्या कह सकते हैं हम? जड़ है कि जो RTE Act 2009 है, इस अधिनियम के अंतर्गत बोला गया है कि 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को free of cost education provide की जाएगी। आई होप आपने मेरी बात ध्यान से सुनी होगी। फ्रेंड्स, मेरी बातों को आप बिल्कुल ध्यान से सुने, इसके बाद आपको फिर इसको आप, आ, रीड कीजिए, उसके अलावा और कुछ भी नहीं है। ओके, आपका एग्ज़ाम का पूरा प्रिपरेशन हो जाएगा। आरटीई से रिलेटेड कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। CTET में कम से कम आपको 4 से 5 नंबर मिलना तो पक्का है। ओके गाइस, किसी भी देश की ताकत, हम दूसरे शब्दों में बोले तो किसी भी देश की ताकत, अ, देश की ताकत और भविष्य उस देश के बच्चे से होती है, राइट? हम सब जानते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं ये पढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे तो हमारे देश को प्रोन्नति, इनका उन्नति करवाने में हमारे बच्चों का ही हाथ रहेगा। तो किसी भी देश की ताकत होती है या किसी भी देश का भविष्य उन देश के बच्चों के हाथों में होती है। तो ऐसे में हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम बच्चों के जो बालपन है, उनका बचपन है, उसमें अच्छी से अच्छी शिक्षा उनको प्रोवाइड करवाएं, ताकि आगे आने वाले समय में देश के लिए अच्छे नागरिक बन सकें। पहले के ज़माने में शिक्षण का स्तर बिगड़ चुका था। क्यों? क्योंकि जो अमीर लोग थे, अमीर के बच्चे ही पढ़ाई करते थे, और, अ, या फिर ये कह लो कि जो ऊंच कास्ट के होते थे, जो अमीर लोग होते थे, वही लोग सिर्फ अपने बच्चों की पढ़ाई करवाते थे। वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो जो गरीब के बच्चे होते थे या फिर जो लोअर कास्ट के लोग होते थे, उनको पढ़ाई, उनको पढ़ाने की परमिशन ही नहीं थी। ठीक है, एक तो छुआछूत सबसे बड़ा रीज़न, दूसरा चीज़ कि उनको ताने दे दिया जाता था गरीब बच्चों को कि तुम पढ़ लिख के करोगे क्या, तुमको तो वही मजदूरी करना है, कौन सा तुम कलेक्टर साहब बन जाओगे। अब की बात अलग है कि अब गरीब बच्चे ही कलेक्टर साहब बन जाते हैं। सो, तो अमीर के बच्चे ही अच्छी पढ़ाई कर पाते थे, तो वहीं दूसरी ओर गरीब बच्चों को पढ़ाई नहीं हो पा रही थी। तो इसी बात का समाधान सरकार ने जारी किया एक एक्ट के तहत, जिस एक्ट का नाम है आरटीई, मतलब Right To Education Act 2009, जिसे हम शिक्षा का अधिकार अधिनियम भी कहते हैं। तो देखते हैं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत 4 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। किसके तहत? आरटीई 2009 के, के तहत। सॉरी, 12 दिसंबर 2002 को भारत के संविधान, आ, हमारा जो भारतीय संविधान है उसमें चेंजेस किया गया था। 12 दिसंबर 2002 को एक इम्प्रूवमेंट लाया गया था, ठीक है, जिसे हम संशोधन बोलते हैं कि उसमें इम्प्रूवमेंट लाना, फिर से चेंजेस लाना अगर कोई कमी है तो। तो 12 दिसंबर 2002 को भारत के संविधान में 86वां संशोधन, संविधान संशोधन 2002 में आर्टिकल 21 ए को जोड़ा गया था और इसी में आरटीई के बारे में बताया गया था। Okay, right to education, guys मैं आपको बता दूं आर्टिकल 21 ए जो है ये हमारे मूल कर्तव्य के अंतर्गत आता है। ओके, तो right of children to free and compulsory education act 2009 ये इसका एक्चुअल नाम है। किसका? आरटीई का जो फुल फुल नेम है वो क्या है? Right of children to free and compulsory education act 2009 या फिर आरटीई 2009, या तो फिर इसको हिंदी में कह सकते हैं शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। ओके, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। आगे देखते हैं, इसके अंतर्गत 6 से 14 साल के सभी बच्चों को उनके नज़दीक के सरकारी स्कूल में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने का प्रावधान है। उसी तरह प्राइवेट स्कूलों में भी कुछ सीट्स RTE Act के तहत फिक्स की गई है। ओके गाइस, हम देखो, हम ये तो जानते हैं कि भाई अब सरकारी स्कूल है तो सरकारी स्कूल में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को तो दिया ही जाएगा, वहाँ पे तो फीस नहीं ली जाएगी। ओके, मतलब कक्षा 8 तक के ही बच्चे होते हैं जो 14 साल तक में होते हैं, तो छः वर्ष से लेकर चौदह साल तक के सभी बच्चों को सरकारी स्कूल में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। एक और रूल है कि प्राइवेट स्कूलों के लिए भी ऐसा है, लेकिन प्राइवेट स्कूल वाले सिर्फ 25 परसेंट सीट उन बच्चों के लिए आ, खाली रखेंगे या उन बच्चों के लिए एक तरह से वो कहते हैं ना आ, क्या बोलते हैं, पहले से रिजर्व करना, राइट। तो इस अधिनियम के तहत जो प्राइवेट स्कूल हैं उसमें 25 परसेंट बच्चों को इस कैटेगरी में एडमिशन दिया जाएगा। तो मतलब उनका 25 परसेंट सीट पहले से ही फिक्स रहता है और कोई भी प्राइवेट स्कूल वाला इस एडमिशन को देने से मना नहीं कर सकता। उन्हें इन 25 परसेंट वाले जो बच्चे होंगे उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन देना पड़ेगा। ओके, ये प्राइवेट स्कूल के लिए लागू है। गाइस, जब ये चीज़ लागू हुआ तो जो प्राइवेट स्कूल थे उनके सभी प्रबंधन, मतलब जितने भी मैनेजमेंट थे, वो सब लोग एकजुट होकर आ, सुप्रीम कोर्ट गए, ठीक है, सॉरी हाई कोर्ट गए थे। ओके, तो हाई कोर्ट गए, वहाँ पे अदालत पे जब आ, बात की है, उनसे याचिका दाखिल की कि मतलब ये जो प्राइवेट स्कूल में 25 परसेंट वाला रिजर्वेशन है इसको रद्द कर दिया जाए, लेकिन उच्चतम न्यायालय ने अप्रैल 2012 के आदेश को आ, जारी, मतलब ये जो आदेश के जारी हुआ था इसको खारिज कर दिया था, मतलब उन्होंने कैंसिल कर दिया था कि ये चीज़ कैंसिल नहीं होगी, आपको प्राइवेट स्कूलों में 25 परसेंट बच्चों को रिजर्वेशन देना ही पड़ेगा सीट। ओके, ऐसे स्कूलों में आ, ऐसे बच्चे को, बच्चे के स्कूल की फ़ीस माफ़ होती है। वही मैंने आपको बताया कि प्राइवेट स्कूल में 25 परसेंट बच्चों के लिए पहले से ही सीट रिजर्व होगी और जो बच्चे होंगे उनसे उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन दी जाएगी, सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा और उनका एडमिशन करने से रोका भी नहीं जा सकता है। उनको फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ साथ बच्चों को यूनिफॉर्म और पुस्तकों को भी मुफ्त दिया जाता है। इसमें अधिनियम में सभी आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों को शामिल किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, अब बात करते हैं आरटीई कब लागू हुआ, राइट टू एजुकेशन लागू कब हुआ। हम इसे पढ़ते तो हैं RTE 2009, बट एक्चुअल में क्या ये आरटीई 2009 को ही लागू हुआ? तो देखते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम बिल 2 जुलाई 2009 को कैबिनेट द्वारा मंजूर किया गया था। कब? शिक्षा का अधिकार अधिनियम जब बिल आया तो ये बिल दो, 2 जुलाई 2009 को कैबिनेट ने मंजूरी दी। उसके बाद राज्यसभा में गया। एक्चुअली देखिए फ्रेंड्स, कोई भी बिल है वो अधिनियम तब बनता है, पहले कैबिनेट में जाता है, उसके बाद राज्यसभा, फिर लोकसभा, उसके बाद राष्ट्रपति, और उसके बाद जैसे ही राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर कर दिए फिर वो एक अधिनियम बन जाता है।
तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2 जुलाई 2009 को इसका बिल पास किया गया था और तभी कैबिनेट ने मंजूरी दे दी थी। उसके बाद राज्यसभा में आया था 20 जुलाई 2009 को और फिर उन्होंने भी मंजूरी दी। उसके बाद लोकसभा में आता है 4 अगस्त 2009 को और इनके मंजूरी देने के बाद राष्ट्रपति जी हस्ताक्षर करते हैं 1 अप्रैल 2010 को और यही अधिनियम लागू हो जाता है। तो आरटीई जो है, जिसे हम 2009 कहते हैं, आरटीई 2009 तो कहा जाता है क्योंकि 2009 को इसको मंजूरी दे दी गई थी, लेकिन आरटीई जो एक्ट है इसको 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया था। पूरे भारत देश में ऑफिशियली इसको लागू कब किया गया था? 1 अप्रैल 2010 को। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस चीज़ को नोट डाउन कीजिएगा। ओके, भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पाने का अधिकार 1 अप्रैल 2010 में एक वास्तविकता बन गया। इस एक्ट के इस पर प्रवर्तन ने भारत को दुनिया के उन 135 देशों में से एक बना दिया जिसके पास शिक्षा का मौलिक अधिकार है। बिल्कुल गाइस, पहले शिक्षा एक मौलिक अधिकार भारत देश में नहीं था, लेकिन एक्ट, RTE Act 2010 के द्वारा इसे मौलिक अधिकार बनाया गया। और जब भारत ने इस RTE Act 2009 को लागू किया तब भारत 135वें नंबर का देश बन गया था। मतलब भारत से पहले 134 देश पहले ही ये अधिनियम अपने देश में लागू कर चुके थे। ओके, आरटीई के अंतर्गत क्या-क्या प्रावधान हैं, अब इसे जानते हैं। सभी 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराई जाए, या इसका प्रावधान है। विकलांग बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा की उम्र 14 से बढ़ाकर 18 वर्ष कर दी गई। देखिए गाइस, जो नॉर्मल बच्चे हैं उनके लिए जो उम्र है मुफ्त शिक्षा की वो 6 से 14 वर्ष है। वहीं पे जो विकलांग बच्चे हैं उनकी उम्र है, अ, 6 से 18 वर्ष। ओके, प्राइवेट स्कूलों में 6 से 14 वर्ष की उम्र वाले 25% गरीब बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करनी होगी तथा ऐसा नहीं करने पर वसूली की गई फीस से 10 गुना अधिक जुर्माना तथा स्कूल की मान्यता भी रद्द हो सकती है। देखिए इस लाइन का मतलब क्या है। हमने पहले तो जाना कि प्राइवेट स्कूल वाले क-, अ, उनके स्कूलों में 25% सीट पहले से रिजर्व रहती है गरीब बच्चों के लिए, जो निःशुल्क एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे गरीब बच्चों को। लेकिन अगर प्राइवेट स्कूल ऐसा नहीं करते हैं, वो उन बच्चों से फ़ीस वसूली करते हैं और ये पता लगने पर क्या किया जाता है, जितना भी फ़ीस लिया जा रहा है, मान लो पाँच सौ रुपये लिया जा रहा है तो पाँच सौ का दस गुना पाँच हज़ार रुपये उनसे जुर्माना लिया जाएगा। या फिर ये भी किया जा सकता है कि स्कूल की मान्यता भी रद्द की जा सकती है। तो ये दंड जो है अगर वाकई में अच्छे से प्रॉपर तरीके से अप्लाई हो तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, बट मुझे नहीं लगता कि इतना अच्छे से ये अप्लाई किया जाता होगा। <clears throat> स्कूल में दाखिले के दौरान बच्चे की उम्र उसके दस्तावेजों के आधार पर दर्ज की जाएगी। मतलब कि जब स्कूल में एडमिशन होगा तो बच्चे की जो एक्चुअल एज है उसके दस्तावेजों के आधार पर, मतलब जब उसका जन्म हुआ है उसके दस्तावेजों के आधार पर उसका एडमिशन के टाइम पे उसका डेट ऑफ बर्थ लिखा जाएगा। मान लीजिए उसका डेट ऑफ बर्थ का कोई ऐसा प्रमाण पत्र नहीं है, ओके, एज सर्टिफिकेट नहीं है, बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, तो भी उसका एडमिशन रोका नहीं जा सकता है। इस एक्ट द्वारा जिन बच्चों का प्रवेश नहीं हुआ हो वो अपनी आयु वर्ग के अनुसार एडमिशन करवा सकते हैं। बच्चों को मुफ्त शिक्षा मुहैया करवाने की जिम्मेदारी केंद्र तथा राज्य सरकार की होगी। धारा छः के तहत बच्चों को पड़ोस के किसी भी स्कूल में दाखिला लेने का अधिकार है। ओके गाइस, विद्यार्थियों पर होने वाले शारीरिक और मानसिक उत्पीड़न को रोकने के लिए यह नियम बनाया गया है। इस अधिनियम के अनुसार बच्चों की स्क्रीनिंग और माता-पिता का इंटरव्यू लेने पर पच्चीस हज़ार तथा दोहराने पर पचास हज़ार रुपये जुर्माना वसूला जाएगा। कहने का मतलब कि अगर फीस देने के लिए बच्चों पे या उनके माता-पिता पे दबाव डाला जा रहा है कि आप हमारे स्कूल, प्राइवेट स्कूल की मैं बात कर रही हूँ, राइट, तो अगर प्राइवेट स्कूल वाले उन बच्चों पे दबाव डाल रहे हैं फ़ीस देने की या उनके पेरेंट्स पे दबाव डाला जा रहा है किसी भी तरीके से, तो अगर ऐसा पता लगता है तो उन पे पच्चीस पच्चीस हज़ार का जुर्माना या फिर दोबारा वो वही गलती दोहराते हैं तो उन्हें पचास हज़ार का जुर्माना दिया जाएगा, मतलब उनसे लिया जाएगा। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुसार विद्यालय का कोई भी शिक्षक प्राइवेट ट्यूशन नहीं दे सकता है। बिल्कुल गाइस, ये आ, हमने बहुत सुना होगा कि स्पेशली ये आ, सरकारी स्कूलों में बहुत अच्छे से अप्लाई होता है, बहुत अच्छे से लागू होता है कि जो सरकारी टीचर्स हैं वो प्राइवेट ट्यूशन नहीं दे सकते हैं, उनके ऊपर बहुत जल्दी कानूनी कार्रवाई कर ली जाती है। बाकी प्राइवेट स्कूलों में तो टीचर ऑलमोस्ट टीचिंग करती हैं, ट्यूशन देती हैं अगर उनके पास टाइम रहता है तो, अदरवाइज़ तो फिर भी यहाँ पे मतलब ये जो आरटीई एजुकेशन है आरटीई 2009, इसके अनुसार विद्यालय का कोई भी टीचर प्राइवेट ट्यूशन नहीं दे सकता है, यह एक गैर कानूनी है, ठीक है। <clears throat> यह शिक्षा का अधिकार अधिनियम बच्चों पर होने वाले मानसिक और शारीरिक उत्पीड़न के खिलाफ है और यह इसको रोकता भी है। शिक्षा का सार्वभौमिकरण करना आरटीई का उद्देश्य है। मतलब कि शिक्षा के थ्रू एक बालक का सर्वांगीण विकास करना, पूरी तरह से उसको एजुकेशन देना, हर एक फील्ड में उसको समझाना, यह इसका पर्पस है। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को सुनिश्चित करना, प्रत्येक बालक को कैसी एजुकेशन देना, क्वालिटी एजुकेशन देना। ये नहीं कि बस वो फॉर्मेलिटी के लिए आ रहा है पढ़ाने के, पढ़ने तो उसको बस ऐसे ही बैठाए हुए हैं, कुछ भी मन आया तो पढ़ा दिया, नहीं तो नहीं पढ़ाया। बच्चे को ऐसी एजुकेशन देना है जो गुणवत्तापूर्ण हो, मतलब कि उनके फ्यूचर में काम आए। उन्हें ऐसी एजुकेशन देना है जो आगे उनको जॉब के लिए काम आए और भी कई चीज़ों के लिए यूज़फुल हो। ओके, उनके रेगुलर, उनके डेली लाइफ से रिलेटेड कनेक्टेड हो जो भी एजुकेशन दे, मतलब उनको क्वालिटी एजुकेशन देना इस इस अधिनियम के तहत बताया गया है। सो गाइस, अब हम जानते हैं RTE Act 2009 के अनुसार और कौन से नियम को बताया गया है। जैसे कि यहाँ एक और नियम बताया गया कि घर से विद्यालय तक की दूरी कितनी होनी चाहिए। मतलब जो बच्चे जाते हैं प्राथमिक स्कूल के, जो बच्चे स्कूल पढ़ने जाते हैं, ठीक है, उनमें कितनी विद्यालय और उनके घर की दूरी कितनी होनी चाहिए। तो प्राथमिक कक्षा मतलब कि एक से पाँच तक के बालकों का घर विद्यालय से एक किलोमीटर की दूरी पर होना चाहिए। कितना? एक किलो। इस चीज़ को नोट डाउन कीजिएगा, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ गाइस, इसमें जितना भी मैंने हाईलाइटेड वर्ड्स किए हैं ये सारे के सारे आपके एग्ज़ाम पर्पस में बहुत ही महत्वपूर्ण है। मतलब ये प्रीवियस ईयर में पिछले बार क्वेश्चंस आ चुके हैं, ठीक है, मैं ऐसे ही आपको नहीं पढ़ा रही हूँ। तो प्राथमिक कक्षा मतलब कि एक से पाँच तक के बालकों का घर विद्यालय से एक किलोमीटर की दूरी होनी चाहिए। वहीं उच्च प्राथमिक स्कूल की बात करें, मतलब कक्षा छः से लेकर आठ तक के बालकों का घर विद्यालय से तीन किलोमीटर की दूरी पर होना चाहिए। अनदर वन इज तीन साल के अंदर अंदर प्रत्येक आवास के पास विद्यालय होना जरूरी है। ओके, अब देखते हैं कि जब विद्यालय में जो घंटे होते हैं, टीचर्स टाइम स्पेंड करती हैं बच्चों के साथ उनको टीचिंग करने में, तो हर एक टीचर कितना टाइम देती हैं, साप्ताहिक घंटे क्या होते हैं प्रत्येक विद्यालय में। तो एक टीचर के लिए न्यूनतम साप्ताहिक घंटे 45 घंटे होने चाहिए, कम से कम उनके 45 आवर्स तो होने ही चाहिए इन वन वीक। ओके, वहीं जानते हैं छात्र शिक्षक अनुपात। जो गाइस छात्र शिक्षक अनुपात है, इसकी व्यवस्था धारा 25 में की गई है। मतलब कि इसके बारे में जो छात्र शिक्षक अनुपात है, कितने छात्र पे कितने शिक्षक होने चाहिए या फिर कितने शिक्षक कितने घंटे पढ़ाने चाहिए, ये सारी चीज़ें जो अनुपात है छात्र शिक्षक का, वो धारा 25 में बताया गया है। तो हम यहाँ देखते हैं टेबल के थ्रू कि कक्षा में जो प्राथमिक कक्षा है, प्राथमिक कक्षा के जो बच्चे हैं, मतलब एक से लेकर पाँच तक के जो बच्चे हैं, उन विद्यार्थियों में तीस विद्यार्थी में से एक शिक्षक होने चाहिए। मतलब एक टीचर तीस बच्चों को तीस बच्चों को पढ़ा सकती हैं, ठीक है, मैक्सिमम तीस बच्चे। वहीं पे अगर हम अपर प्राइमरी क्लासेस की बात करें तो थर्टी फाइव स्टूडेंट्स में एक टीचर का होना ज़रूरी है, ओके। हालांकि रियल लाइफ में देखते हैं तो पचास साठ सत्तर बच्चे बैठा लेते हैं और एक टीचर, बट आपको एग्ज़ाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि एक टीचर कितने बच्चों को पढ़ा सकती है एक टाइम पे, अगर प्राथमिक कक्षा है तो तीस और उच्च प्राथमिक है तो एक टीचर पैंतीस बच्चों को पढ़ा सकती है, ठीक है। मान लीजिए कि प्रा, प्राइमरी कक्षा में दो सौ से अधिक विद्यार्थी हैं तो वहाँ पे जो छात्र और शिक्षक का अनुपात होगा वो चालीस रेशियो वन होगा, मतलब फोर्टी रेशियो वन, एक टीचर पे चालीस बच्चे हो। तो अगर ऐसा कुछ केस बनता है कि एक कक्षा में दो सौ बच्चे हैं तो एक से ज़्यादा टीचर को रखना पड़ेगा, ओके। न्यूनतम कार्य दिवस और शैक्षणिक घंटे, मतलब कि जो टीचर्स होते हैं वो कितने दिन और कितने घंटे कार्य करते हैं। तो अगर कक्षा एक से पाँच तक की बात की जाए, मतलब प्राथमिक कक्षा की बात की जाए, तो एक शिक्षक का आ, पूरे साल की बात कर रहे हैं, ओके, हम यहाँ पे कुछ दिनों की नहीं, यहाँ पूरे साल की बात कर रहे हैं। तो एक शिक्षक को प्राथमिक कक्षाओं में कम से कम दो सौ दिन देने हैं या फिर आठ सौ घंटे, ठीक है। और उच्च प्राथमिक जो टीचर्स हैं, उच्च प्राथमिक शिक्षक हैं, वहाँ पे उन्हें साल में कम से कम दो सौ बीस दिन बच्चों को पढ़ाना है कम से कम, ओके। और जो घंटे होंगे वो एक हज़ार के घंटे होंगे, कि मतलब जो अपर प्राइमरी क्लास के टीचर्स होंगे उन्हें साल में एक हज़ार घंटे दो सौ बीस दिन देना ही पड़ेगा। प्रतिदिन शिक्षण कार्य, अगर प्राइमरी क्लास की बात की जाए तो प्राइमरी क्लास की जो टीचर है उनको हर रोज़ चार घंटे देना ही देना है। और अपर प्राइमरी क्लास की बात की जाए जो कक्षा छः से आठ तक की है वो है मैक्सिमम मिनिमम साढ़े चार घंटे उन्हें टाइम बच्चों को देना है।
तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा टॉपिक जो है RTE Act 2009। I hope कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। मैं आपको बिल्कुल यकीन दिलाती हूँ कि आपको इससे बाहर कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपका CTET, UPTET या कोई भी टीचिंग से रिलेटेड एग्ज़ाम है तो आप सिर्फ इस वीडियो को देख लें, उसके बाद आप इस टॉपिक से रिलेटेड बेफिक्र रहें। अगर आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर करने हैं, ठीक है, एमसीक्यू की कौन-कौन से एग्ज़ाम में कैसे आए हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। मैं आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियो इसी से रिलेटेड इसकी क्वेश्चन और आंसर्स को दिखाऊंगी, ठीक है। मतलब हम इससे रिलेटेड एमसीक्यू करेंगे जो हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में, क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.